नमस्कार, मैं एडवोकेट नरेश कुदाल आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Vidhan का Gyan पर। दोस्तों, जब भी हमें कोई प्रॉपर्टी खरीदनी होती है तो प्राय हम sale deed रजिस्टर्ड करवाने के पहले agreement to sell करते हैं, जिसमें सेल की कंडीशंस, सेल करवाने का टाइम और प्रॉपर्टी को परचेज करने के लिए कंडीशंस आदि लिखे जाते हैं। काफ़ी बार एग्रीमेंट को रजिस्टर्ड करवाया जाता है, लेकिन काफ़ी बार नहीं भी करवाया जाता। इस बारे में अक्सर लोग पूछते हैं कि हमारे पास Unregistered Agreement है और अगर कोई पार्टी एग्रीमेंट की पालना करने से मना कर दे तो क्या Unregistered Agreement के आधार पर कोर्ट में केस फाइल किया जा सकता है? ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है, इसलिए इस स्थिति को ठीक से समझना भी चाहिए कि किन मामलों में एग्रीमेंट का रजिस्टर्ड होना ज़रूरी है और किन मामलों में Unregistered Agreement के आधार पर भी एग्रीमेंट की पालना कोर्ट के जरिए करवाई जा सकती है। इसको ठीक से समझने के लिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। शुरू करने के पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप लीगल टॉपिक्स में इंटरेस्टेड हैं लेकिन आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आप रेगुलर अपडेट्स के लिए हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। सरल कानून की बात करें तो registration act की section seventeen के अनुसार कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी जिसकी वैल्यू सौ रुपये या उससे ज़्यादा है के बारे में किसी भी अधिकार का ट्रांसफ़र बिना रजिस्टर्ड डीड के नहीं किया जा सकता। और आज के टाइम शायद ही ऐसी कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी हो जिसकी वैल्यू सौ रुपये से कम है। इसलिए ये मानकर चलिए कि प्रॉपर्टी के लेन देन का कोई भी एग्रीमेंट हम करते हैं तो वो रजिस्टर्ड करवाना चाहिए, लेकिन कोई भी कानून सोच समझकर और परिस्थितियों को देखते हुए ही बनाया जाता है। कानून जिस सब्जेक्ट पर बनाया जा रहा है उस सब्जेक्ट पर हमारे देश में लोग व्यवहार किस प्रकार से करते हैं, इस बात का भी ध्यान रखा जाता है ताकि लोगों को कानून का प्रोटेक्शन मिल सके। हमारे देश की स्थिति ये है कि आज भी ज़्यादातर प्रॉपर्टी एग्रीमेंट्स का रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया जाता और काफ़ी बार लोग एग्रीमेंट करने के बाद उसकी पालना करने से मना भी कर देते हैं, जिसके लिए स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट में एग्रीमेंट के स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का प्रोविज़न दिया गया है। हर property agreement में मेनली दो पार्टीज होती हैं, एक खरीदने वाला और दूसरा बेचने वाला। अगर एग्रीमेंट रजिस्टर्ड है और उसके बारे में कोई विवाद होता है तो कोई भी पार्टी कोर्ट में केस फाइल कर सकती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अगर एग्रीमेंट रजिस्टर्ड नहीं है तो क्या होगा? दोस्तों, ऐसी स्थिति में ये देखना जरूरी है कि पार्टीज में आपस में जो विवाद हुआ है वो किस बात पर हुआ है। अगर बेचने वाली पार्टी एग्रीमेंट करवा करने के बाद प्रॉपर्टी बेचने से मना करे या खरीदने वाली पार्टी एग्रीमेंट के बाद प्रॉपर्टी को खरीदने से मना करे और एग्रीमेंट रजिस्टर्ड नहीं है तो क्या उस एग्रीमेंट का स्पेसिफिक परफॉर्मेंस करवाए करवाने के लिए कोर्ट में केस फाइल किया जा सकता है? इसके लिए एग्रीमेंट को दो टाइप का माना जाता है। एक तो वो एग्रीमेंट जिसमें एग्रीमेंट तो किया गया है लेकिन प्रॉपर्टी का पोजेशन हैंडओवर नहीं किया गया, और दूसरा कि एग्रीमेंट भी किया गया है और उसकी पार्ट परफॉर्मेंस में खरीदने वाली पार्टी को प्रॉपर्टी का पोजेशन भी दे दिया गया है। इन दोनों स्थितियों में जहां केवल एग्रीमेंट हुआ है और प्रॉपर्टी का पोजेशन खरीदने वाली पार्टी को नहीं दिया गया है, तो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के केस के लिए एग्रीमेंट का रजिस्टर्ड होना जरूरी नहीं है। मतलब साफ है कि यदि एग्रीमेंट अनरजिस्टर्ड है और प्रॉपर्टी का पोजेशन खरीदने वाली पार्टी को नहीं सौंपा गया तो उस एग्रीमेंट की पालना करवाने के लिए कोर्ट में केस फाइल किया जा सकता है। वहां इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका एग्रीमेंट रजिस्टर्ड है या नहीं, क्योंकि ऐसी स्थिति में स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के केस के लिए एग्रीमेंट का रजिस्टर्ड होना जरूरी नहीं है। लेकिन अगर एग्रीमेंट करने के साथ साथ प्रॉपर्टी का पोजीशन भी खरीदने वाली पार्टी को सौंप दिया गया है तो ऐसे में उस एग्रीमेंट का रजिस्टर्ड होना जरूरी हो जाएगा। मतलब जहां एग्रीमेंट के साथ साथ पोजीशन हैंडओवर किया गया है, वहां अगर एग्रीमेंट को रजिस्टर्ड नहीं करवाया जाता तो एग्रीमेंट की पालना के लिए भी कोर्ट में नहीं जाया जा सकता। आप सोच रहे होंगे कि हमारे देश में तो काफ़ी प्रॉपर्टीज केवल एग्रीमेंट और पावर ऑफ अटॉर्नी के आधार पर भी बेच दी जाती है, तो ऐसे लोगों का क्या होगा जिन्होंने sale deed का रजिस्ट्रेशन करवाए बिना ही प्रॉपर्टी खरीदी हो। तो दोस्तों, जब लोग प्रॉपर्टी खरीदते टाइम केवल एग्रीमेंट और पावर ऑफ अटॉर्नी करवा लेते हैं और प्रॉपर्टी का पोजीशन ले लेते हैं, तो इस बारे में लॉ बहुत क्लियर है कि बिना रजिस्टर्ड डीड करवाए प्रॉपर्टी के टाइटल का ट्रांसफर नहीं हो सकता। लेकिन ऐसे लोगों को भी कानून ने प्रोटेक्ट जरूर किया है और ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टीज एक्ट की सेक्शन तिरेपन ए में ये प्रोविजन कर दिया गया कि जब कोई व्यक्ति किसी प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करने के लिए प्रतिफल के बदले कोई एग्रीमेंट करता है और पोजेशन खरीदने वाले व्यक्ति को हैंडओवर कर देता है, तो फिर बेचने वाली पार्टी इस आधार पर कोई क्लेम नहीं कर सकती कि जो एग्रीमेंट हुआ वो रजिस्टर्ड होना जरूरी था या उस सेल के लिए कोई sale deed रजिस्टर्ड नहीं करवाई गई। यानी अगर केवल एग्रीमेंट के जरिए कोई प्रॉपर्टी परचेज की गई है तो उस प्रॉपर्टी को बेचने वाला व्यक्ति उसी प्रॉपर्टी पर वापस अपना अधिकार क्लेम नहीं कर सकता और वो ये नहीं बोल सकता कि मैंने sale deed एग्जीक्यूट नहीं की तो टाइटल का ट्रांसफर नहीं हुआ है, इसलिए प्रॉपर्टी वापस मुझे दिलवाई जाए। हालांकि जिसने केवल एग्रीमेंट से प्रॉपर्टी खरीदी है उसको क्लियर टाइटल नहीं मिलता, लेकिन वो खुद को पोजेशन के आधार पर मालिक मान सकता है। agreement to sell के रजिस्ट्रेशन की स्थिति को एक बार फिर से देखें तो जहां एग्रीमेंट रजिस्टर्ड नहीं है और प्रॉपर्टी का पोजेशन भी खरीदने वाली पार्टी को नहीं दिया गया है और ऐसे एग्रीमेंट की पालना करने से कोई पार्टी मना करती है तो कोर्ट के जरिए एग्रीमेंट की पालना करवाई जा सकती है, भले ही एग्रीमेंट रजिस्टर्ड ना हो। लेकिन अगर एग्रीमेंट के साथ पोजेशन दिया गया है तो उस एग्रीमेंट की पालना कोर्ट के जरिए करवाने के लिए ये जरूरी होगा कि एग्रीमेंट का रजिस्ट्रेशन करवाया गया हो।
दोस्तों, उम्मीद है कि आप इस बात को समझ गए होंगे कि एग्रीमेंट का रजिस्ट्रेशन कब करवाया जाना ज़रूरी है और कब नहीं। इसके अलावा भी आपके कोई लीगल सवाल हों या आप अपने किसी लीगल मैटर पर मुझसे राय लेने के लिए बात करना चाहते हों तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर WhatsApp करके कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही इम्पोर्टेंट जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।